नमस्कार आप देखरें न्यूस फॉल इंडिया आपके साथ मैं हूं काजोन अरायन शुरुआत करेंगे खबरों की चारधा म्यात्रा आज से शुरू हो गई है गंगोत्री अर्यमनोत्री मंद्री के कपाट आज फुल गए है इस दोरान चारधा म्यात्रा के लिए कोविट की नेगटिव जाज रिपोर्ट जरूरी नहीं होगी यात्रिओं की सरक्षा को देखते हुए चारधा म्यात्रा मर्गों पर राद 10 पर से सुभा चार वरे तक वाहनों कावगवन बंद रखे जाने का भी निलिया गया इस साल चारधा म्यात्रा के लिए उत्रख़नाने वाले तीर थियात्यों को कोबीड की नीगेटिव जांच रिपोर्ट या ठीका करन परमान पत्रनी लखनाने वाला नहीं है ऐसा इसलिए किया चारा है ताकि श्रधालू को आगमन पर किसी प्रकार के असुविधा ना हो और आज जो किसी माओ पर भिली ना जमा हो अलग कि अधिकार्यों से स्थिती परलगातार नजर रखने के लिए कहा दिया है तो चारधा म्यात्रा की शुरवात आज से हो चुकी है जिसको लेकर श्रधालू जो है वो काफी उत्साहित नजर आए है लेकिन इस से बाद जो कोविड नेगेटिव रिपोर्ट है वो अनिवार नहीं है अगर आप जाते हैं और आप से रिपोर्ट मांगी जाती है तो वो अनिवार नहीं है अगले आदेश तक ऐसा फैसला लिया गया है इसके पीछे करण दिया गया है कि जो राजिक सीमा है वहाँ भीड ना हो इस वजो से बड़ा फैसला लिया गया है क्योंकि एक के बाद एक कोर्णा के वाँ में फिर से बढ़ते हुए नजल आ रही है आज से विदीवत रूप से अज शुजिन अच्छे तिर्थिया के दिन आरांगा के तटपर गंगेट्री के पाठ आज से प्रारण हो गई अजिए आने वाला जो दसक है यह दसक उत्राण का दसक होगा और उसकी शुरुआत होई है और हमने हर परकार से कोसिस की है करीकी सबी यात्रों के लिए यात्रा सरालर्व स्गम हो उसके लिए परियास कर दे है थे आज याँ कपाठ हो रहे हैं न फ मरत को रोख में हो एक giroud के यह का दरखन्म ब्यूरो चीफ सिभाश कार्ड हमालसाफ लाइए जुड़ गए है सुभाष चारधाम यात्रा का आगाज हो चुका है और श्रधालों के चहरे पर जो खुशी है उस आफ़तार पर निज़र आ रही है लेकिन इस बार अगर देखा जाए सुभाष तो चारधाम यात्रा को सुगम बनाने के लिए बड़ा फैसला लिया गया है बड़ा फैसला ये कि नेगटिव जो रिपोर्ट है कोरुना की वो आपको दिखाना अनिवार नहीं होगा ये फैसला क्यों लिया गया है किसलिया और इस फैसले से फाइदे क्या होंगे ये मैं आप से जानना चाहूंगे बिल्कुल ये कहा जा सकता है कि इस बार शर्धालों के लिए कोविट की जो रिपोर्ट है वो नेगटिव लाने आने वारे नहीं होगी हाला कि इसका मुख्यब वज़ए ये है कि जिस तरीके से चारधाम यात्रा करोना काल के बाद याने कि दो सालों बाद इस बार पहली बार बहतर तरीके से चलेगी जो परियाटक है उनके चेहरे खिलेवे नजर आ रहे हैं और ना किबल उशेतर के परियाटक पलके रिश्य कि इस हरीदवार जैसे शेत्रों में जो लोग हैं जो इस्पानिया लोग हैं जो अपना रोजगार करते हैं उनके चेहरे भी आखिलेवे हैं क्योंकि उनको बहतर रोजगार चारधाम यातरा संबेल पाएगा जो कि पिछले दो सालों से नहीं मिल पाया था और यही वज़ा कि इस वुकरे बैंतरी ने भी बताय कि अर्टी पिसिया रिपोर्ट लाना आनेवारे नहीं होगा जो भी शर्दाल उतराधाल के चारधाम यातरा करने पहुंचता है। उसके लिए सब सुग्ष विदाये जो भी महतवड़ चीजॉशे जो तमाम व्यवस्ताय Öustraakhand सरकार क तरफ से की गई है प्रशाशन के तरफ से की गई है और इस बार आठी पीस्कियार की नेगटिव रिपोर्ट लाना भी आने वारे नहीं है जो ब्यक्ति चारधाम यात्रा के लिए उत्राखंड में आना चाहता है उसका उत्राकंड सरकार स्वागत करेंगे और चारधाम यात् संक्या पर श्रधालू उत्राखंड पहुंचेगा राज में जो बॉर्डर है वहाँ पर जादा भीड़ी खटी ना हो इस वज़े से भी फैसला लिया गया है इसी भी जानकारी मिल रही है इसके अलावा और क्या-क्या सुवधाय कि जाम के समस्या लगातार बनी रहती है च यातरी हैं वो गंगो उत्री और यमनोत्री धाम के लिए प्रस्तान करना शूरू कर दिया और कुछ जो श्रधालू था यातरी थे वो इन इस्थानों पर पहुंच भी गए लेकिन बड़ी चुनौती राज्य सरकार के पास पूलिस प्रशाशन के पास और जिला प्रशाश यातरा बहतर तरीके से उत्राखंड में चले और इसके साथ ही परियाटन को भी बढ़ावा मिले और तमाम जो परियाटक उत्राखंड के तरफ अपना रूप करते हैं उनकी संक्या में इजाफा हो तांकि इससे प्रदेश को भी फाइदा है और जो स्थानिया लोग हैं जो दो सालों से चर्माराई हुई ती वे विवस्ताइं फिर से ठीक हो पाया और यही वज़ा है कि तमाम तैयारियां पूरी कर ली गए हैं और सबसे महत्तों पूंची जो बॉर्डर्स एरिया है खास तोर से उत्राखंड में लगने वाले बॉर्डर हैं चाहिए माचल प्रद द्वार रिशिक एसी जो दो मुक्या ऐसे चेत्रे हैं जो चारधाम यातरा से सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं और इन शेत्रों में जो पर्याटक हैं या पिर अन्य जो शर्धालू आते हैं वो इन इस्थानों पर भी रुखते हैं और यहीं से उनके लिए जो बस इस ताज दिदार की हस्तत लिए आयोध्या से दूसरी बार आगरा पहुंचे जगदगुरू परमहन्स आर्चारे ने अलान किया है चाहा कि जब तक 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 जल ग्रहण नहीं करेंगे ताज दिदार के लिए जौते समय आर्चारे जगदगुरू को आगरा प्रशासने रास्त किया है आज आगरा के जो अधि प्राचिन संकर्मावान का शिवाले शिमंदिर है तो वहां मैं ये साई चीफ के निमंतर देने पर मैं आया था लेकिन मुझे प्रसासन ने बीच पे रोग दिया और तीन-चार घंटे तक इधा से उधर भुमाता रहा इसके बाद आगरा के कीठम जील गेस्टावस में मुझे पोहुचा दिया गया है नागरिफ मंतराले की टीम ने धनीपुर हवाय अट्ये को दूसरे शेहरों मुडान भरने के लिए हरजनली दे दी है अगर विमान मंतराले के दिकारियों दौरा दिल्ली माई के महीने में तै किया जाएगा कि किस कंपनी को विमान संचालन के लिए लाइसेंस दिया जाए शुरवात में 19 सीट वाले छोटे विमानों को ही उड़ान भरने की इजासत दी जाएगी च्छेत्री उड़ान सेवा के अंतरगत अलिगड़ एएरपोर्ट को विस्टित किया जा रहा है अलिगड़ एएरपोर्ट का 137 कारपोन हो चुका है बहुती प्रगती के साफेक्स बहुती प्रगती आप्सव प्रितिसत हो चुकी है 27 तारीक को निदेशाले की च्छेत्री की टीम के दुवारा अलिगड़ एएरपोर्ट का भ्रंबे और जो हैंगर बने हुए हैं उनका बहुती ग्रूप से निर्चन किया गया उसमें जो चोटी मोठी कम्यां थी उनके बारे में हमें आउबद कराया गया उन कम्यों को दूर किया जा रहा है निदेशाले की टीम के दूर आउबद कराया गया कि धहमान टीम जो है इसमी रिपोर्ट जो है सासन को सौफेंगी और सासन के निर्देर के तरह में लिकड़ के थाना अकराबाद शेत्र के पनीटिक अंगीरी रोड पर शेका गान वासी दो में तक दलित यूको के परिजनों निग्रामिलों के साथ मलकर उस वक्त सड़क जाम करते वे रास्ते पर जाम लगा दिया जब 18 वर्षी है रोड़ और 17 वर्षी है युवा कमोहीती देरा थाना हरदुआ गंशेत्र के कसपा जलाली से एक रिल्यू समान देने के बाद बाइक पर सवार होकर अपने खचा रहे थे उसे दुरान तेज रफ्तार ग्यात वाहर ने बाइक सवार दोनों भाईयों की बाइक पीछे से दो दार्टक करवार दी जिसके चलते दोनों की मौके पर हिद्दार्टनाग मौत को गई पंचायत नामा पोश्मार्टन के बाद डेट वर्डी यहां गाओ आई थी तो इन लोगों ने इनके परिदनों ने जाम लगा दिया है जो खुलवा दिया गया तो उनकी माँ गए कि एक तो जो उन्होंने तहरीर दी है उसके हिसाब से कारवाई हो तो कारवाई की जाएगी ग्राम शेखा के दो गाओं दो बच्चे थे आरून और मोहित जिनका कल यहां एक्सिडेंट हो गया उनका कहना है कि गाओं के जो ठाकुर है कपिल और डिम्पी उनके द्वारा घटना की गई है इसमें जो इन्होंने तहरीर दी है उस तहरीर के आधार पर थाने पर मुकद जाम का परपस यहता है कि पुलिस कारवाई करें बता आय जा रहा indra अमेठि पर महिला सुशंत्य करल पूरेक्री से फेल है थाने आई पर यादी महिला जमीन पर बैठी रही अब येटि में महिला सोश्रक्तिकरण पूरी तरह से फेल है थानीय आई पर्यादी महिला जमीन पर बैठी रही बगर गही कुर्सियां खाली वड़ी हुई थी लेकर इस सहाब कुर्सी पर बैठी रही और महिला को जमीन पर विठा दिया महिला का जमीन पर बैठे रोते हुए वीडियो बारल हुआ है। पर बैठे रोते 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 हैं। एक अवैत तमचा दो जिन्दा कार्टूस इनके पास से बरामत हुए है। जन्पद गोंडा में पुलिस एंकाउंटर में एक शातीर अपराधी उसको गोली लगी है। हत्या के केस में वांचे थाना तरब गंच से अभ्यूक महेश को जो की 25,000 रुपे का इनामिया भी था उसको भी गोली लगी है। उसका एक अन्य साथी 25,000 का इनामिया उसको भी गिरफतार किया गया है। सरहानी कारे करने वाली हमारी सोजी टीम और थाना तरब गंच टीम को डिवार्ट भी दिया जा रहा है। और जनपत गोंडा में इसी तरीके से अपराध्यम अपराध्यों खिलाफ अभ्यान चलता रहेगा। प्रशासन के उसे सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये गए जिला प्रशासन के उसे इतका के बाहर एक कैंप लगाए गया जो आज जिरादिकावी असुस्पिने लोगों को गल्ले मिलकर इतके विधाई दी रेगर पालिका के उवर से भी साफसफाई का विशेश इंतिजा प्रशा की बात हो हर चीज को इस तरीके से पालिका की नहींत से करा हुए था और आज इस मौके पे भी मेरे आवा पुरी सुधिश पहले वारा यहां पे मिलके सब्कों मभारत देगी और हम लोग यहीं दूआ करते हैं कि जनपद में प्रदेश में अमन शांती का जो यह सं आज हम और डियम साहब यहां इस गार में मौझूद है पुली साथ पुशासनी को रस्ता अमन अगरपाली का के और सी सांसभाई के वस्ता बढ़िया किया गया है पिरिभीत में गने सबर एक ट्रेक्टर टॉलिया ट्रोकों का लंबा जाब लग गया पुरिशेर में कई स्थानों पर यह जाम लगा रहा या तैयाजी से बादीद हुआ कई वहां जाब में फसर रहे ट्रेक्टर चारक ने बाइक सवार को टक्कर मारती सड़क पर हाई वो पिरिया प्रजेक्ट के तहट एक जिरा एक खेल को लेकर टेराकी के लिए लियंपुल कित्खरी ने तराकियों के लिए तरन ताल का शुबहरम किया अपेली भीत में तराकी करने वाले कि राडिकों लेखुषकब्री है जिनको मैडिकल परिक्शन करने के बाद उनका तरन प्रवेश दिया जा सकेगा। प्रवेश दिया जा सकेगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि वियंकर गर्मी का जो बौसम होता है वो मई और जून का होता है। कि हमारा शरीर जो है एक पर्टिकुलर टेंपरेचर पे अच्छा काम करता है। और अगर इसमें वारियेशन होता है कम या ज्यादा होता है तापमान तो हमारे शरीर को दिक्कते आने लगते हैं। जैसे बहुत ज़्यादा सर्थियां पढ़ती तब भी दिक्कत होती है। बहुत ज़्यादा घर्मियां पढ़ती तब भी दिक्कत होती है। समुले पत्रावर फारिंग के डिराने वाले वीडियो सामने आए हैं। तस्फीर में दिख रहा है कि पत्रावर्ज फारिंग के आवास सुनाइती रहे हैं संखर्ष में आमने सामने लोग जुपते हुए नजर आ रहे हैं असमौली थाने के गाओं सदीनपुर्थ का ये वारल वीडियो पताय जा रहा है आदा रहे हैं, आदा के लिए रहे हैं अधर के पन्नुगन्च थानाशेत्र के पचुकर गाउं में बीतुरे विवार की रात अधरा थानाशेत्र के सीक्री गाउं से आई बारात में और केस्टर में गानी को लेकर हुए विवारत के बाद बाराती पक्ष और घराती पक्ष में जब करमा पिटाई हो गई जिसके बाद एक दर्जन लोगों को चोटी आई है अनन्फानलन मौके पर पहुंचे पुलिस ने सभी खाय लोगों सियस्ति पहुंचाए वहीं बारात में शामिरे क्यूअक सरोष चाहा की मौत हो गई है दिनेश्फुर के थाना अंतरगत रामबाग में मादमिक एवंपरात में की विद्याले के सौचाले से पानी की कई टोंटियां स्टाटर ताला तोड़कर चोड़ चोड़ी करके ले गए है दौनों विजालों सें चोड़ी करक statut फरा하 उपर के समान चोड़ी करके फरार है फिलाल पुलिस को चोड़ी की तेहरी की कही है है इन मेरे इसमें तोट हैं तंब निर गर तोड़े लेगें हैं त्लम करें उस्टे सब्सक्राइब करने ही तो खोड़े पर सवार होकर इस IPS ने संक्री गरियों में सिठी कमांडर द्वारा घोड़ों की तोपों की दस्तक से कानून ववस्था को चुस्त दुरुस्त रखा गया है जिसके तस्वीरे चर्चावा विशेबरी होई है और इसे के साथ खलाल खबरों में इतना ही आप बने रही है न्यूस सॉल इंडिया के साथ